प्रेंट हैम्रेज और ब्रेंस्ट्रोक मुंबईकरों के लिए बड़ा खत्रा बन गया है BMC स्वास्त विबाग से मिली जानकारी के अनुसार महानगर में रोजाना औसतन साथ लोग हैम्रेज और लगभग छे लोगों ने स्ट्रोक के चलते अपनी जान गवाई है नीरो विश्योसोगी ने मुंबईकरों को अपने दिल के साथ साथ दिमाग का भी ख्याल रखने की सला दी है BMC स्वास्त विबाग में दायर की गई RTI याचिका के अनुसार वर्ष 2022 में ब्रें हैम्रेज के कारण 2573 लोगों को अपनी जान गवानी पड़ी जबकि पिछले एक वर्ष में ब्रेंड स्टोक के आने के चलते 2012 मुंबईकरों को अपनी जिन्दगी गवानी पड़ी ये आकड़े 2021 के तुलना में करेब 8 प्रतिशत अधिक हैं जेजी अस्पताल के इंटर्वेशनल स्ट्रोक नेरोलॉजिस डॉक्टर शशांग नागेंदर ने बदाये कि ब्रेंड स्ट्रोक आने की वज़ा है सुस्त जीवन शैले हाई ब्लड प्रेशर, डाइपेटीज और दिल से संबंदित बिमारिया स्ट्रोक में दिमाग की वेसल में क्लॉट हो जाता है जिसके चलते ब्लड की सप्लाई दिमाग के अन्य हिस्से में नहीं पहुशती इस से हाथ, पैर, चेहरे पर लखवा मार देता है गोल्डन आवर्स में यदि व्यक्ति आता है तो उसकी जान बशाई जा सकती है नायर एस्पितल के नियरो सरजरी विभाग के प्रमुक डॉक्टर आदिल छागला ने बताए कि ब्रेन हैमरेस के लिए वायू प्रदूशन भी एक कारण है वायू मंडल में मौजूद डस्ट हमारे शरीर में जा रही है प्लड में ऑक्सिजन का लेवल कम हो जाता है और ब्रेन को परियाप्त ऑक्सिजन नहीं मिल पाता ऐसे में ब्रेन से ऑक्सिजन के लिए सिगनल जाता है और बीपी बढ़ता है जब BP हद से ज्यादा बढ़ जाता है तो रक्त की आपूर्ती करने वाले नस फट जाती है और रक्त स्ट्राव होने लगता है पहले brain hemorrhage बुजर्गों में होता था लेकिन अब 30, 40 और 50 की उम्र के लोगों में hemorrhage हो रहा है शहरी करण hypertension, aneurysm, stress, brain hemorrhage के करण है के ये अस्पताल की dean और neurologist doctor संगिता रावत ने बताये कि लोगों में और जागरुपता की जरुरत है अस्पताल में stroke के लगभग 20-30% मरीज ही golden hours में अस्पताल पहुँच पाते हैं stroke के लक्षन दिखें तो मरीज को छोटे अस्पताल में ले जाने से अच्छा उन अस्पतालों में ले जाए जहां city scan की सुविधा उपलब्द हो ताकि stroke confirm होते ही चार घंटे के भीतर थम्रोलाइसिस प्रक्रिया की मदद से मरीज का उपचार कर उसकी जान और शारिरिक शती से बचाया जा सकता है नियमे त्रूप से हाइपर टेंशन की दवा ले वरना ब्रीन हैम्रेस का खत्रा बढ़ जाता है